अगर आप लोग Udemy के paid courses को जो की आमतोर पर आप लोग पैसे दे करके खरीदते हो इनको free में लेना चाते हैं certificate के साथ वीडियो एंड तक ज़रूर देखते रहना क्योंकि यहाँ पर आपको एक या दो नहीं पूरे देख सकते हो 63 courses हैं जिनके आपको पहले पैसे देने और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे आने वाली वीडियो आप लोगों को पास लेट पहुचेगी और उससे क्या होगा coupon expire हो जाएगा और आप लोग course को free नहीं ले पाओगे उससे बेस्ट तरीका पताता हूं courses को free ल से हम चलते हैं सीधा अपने पहले नंबर के course की तरफ पहला course जावा का है जावा जो कि एक बहुत अच्छी programming language है अगर आप इसके basics सीखना चाहते हैं तो 10 घंटे का course है जिसने आप लोग सीख सकते हो course आपको certificate भी मिल जाएगा अप जान लेते हैं कि इस course को आपको free में कैस करना है course free लेने के लिए आप लोगों को उपर एक number दिख रहा होगा जो कि है number one देख सकते हो यह है number one अगर आप description में जाएंगे तो वहाँ पर आपको पहले number के सामने एक link मिलेगा bit.ly का blue color में उस link पर click करते ही आप लोग directly कुछ ऐसे दिखने वाले page पे आ जाओगे और ज जाएगा इसलिए बार-बार बोला जाता है चैनल को subscribe करके रखो ताकि जो भी latest courses आ रहे हैं वो आपको यहां से सबसे पहले ही मिल सगे अब यह course जब आपको free दिख जाएगा enroll आउपे click कर देना इसके बाद आपको यहाँ पर login sign up करना है जो कि आप लोग Google, Facebook या Apple की help से अगर आप चाहो तो courses को mobile phone पे भी कर सकते हो Udemy का app download करना है उसके लिए जो कि आप कर लेना और उससे आप लोग course को mobile phone पे भी कर पाऊगे Q&A section में जाकर आप लोग doubt पूछ सकते हो और certificate लेने के लिए पहले course complete कर लेना overview section मा कर यह रह certificate का button जहाँ पर click करके आप लोग अपन लग रहा है तो वीडियो को like और share कर दो ताकि मेरे को motivation मिले और बाकी लोगों तक भी यहां से free में course और certificate पहुंच सके second course contract करेने वाला है governmental accounting से बोला जाता है वो यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी यह course वैसे 4 दिन तक free है पर 4 दिन का wait मत करना काफी बार coupon पहले ही expire हो जाता है तो जितना जल्दी हो सके उत्ता जल्दी वीडियो देख लिया करो तक ही आप लोग course इसको free में ले प साथ में लिख देना उसी कि I miss तो उससे मुझे पता चल जाएगा आपसे course miss हो गया है तो जैसे ही course next time free होगा मैं आपको अपनी comments के थूरू search करके notify कर दूँगा और अगर आप लोग चैनल को subscribe करके रखेंगे regular basis पर वीडियो देखते हैं 1-2 हफते तक 3 हफते तक जब भी course repeat होगा मैं वीडियो के अंदर add करूँगा और आप लोग वहां से courses को free में ले पाऊगे वैसे तो वीडियो बना कर पूरे upload करने में 4-5 काफी बार 6 घंटे तक लग जाते हैं और मैं इसका भी बहुत जल्द solution लेकर आने वाला हूँ तो आप लोग ready रहना चैनल को subscribe करके रख हम चलते हैं अगले तीसरे नंबर के course की तरफ governmental accounting का पहला पार्ट है इससे पहले जो था वह सेकेंड पार्ट था कोर्स की बाकी details जाना चाहो तो मुझे scroll करके देख सकते हो और enroll करने के लिए same process है जैसे course का नंबर देखो वीडियो के description में जाओ और उस नंबर के सामने एक link होगा click करके enroll कर जाना और अगर आप लोगों कोई दूसरा कोर्स ही तो comment करते ना या आप चाहते हो मैं किसी दूसर topic पर वीडियो बनाऊ तो भी बता देना 4th course audit करना सीख सकते हो financial statements को यह जो सारे course है आप लोग अगर commerce background से हो become कर रहे हो उस case में आप लोग इन course को ले सकते है next course quickbooks desktop job costing का आपको course देखने के लिए मिल जाएगा 6th course manager accounting या जिसे cost accounting में बोले जाता है वो भी course मिल जाएगा यह course जनरली दो तीन हफते में एक हफते में आते रहते हैं तो course मिस भी हो रहा हो तो चैनल को subscribe करके रखने हैं तकि next time course फिरी मिल जाए 7th course accounting का मिल जाएगा 8th number पे यहाँ पे software engineering के students है बोलो course सीख सकते है advanced network operations उनके उपर course है next course hyper ledger fabric के उपर course है यह भी आपका software engineering course है तो आप लोग try कर सकते हो next course numpy और pandas जो की python की library है उसको सीख सकते हो data science में और data visualization में यह चीज़ा help करती है 11th course English improve करना चाते हो तो वो इस course के through कर सकते हो आप लोग next course data science सीख सकते हो data manipulation python की help से next course nft में अगर create करना चाते हो या उसमें invest करना चाते हो तो उसमें यह course आपको help कर देगा next course again English improvement के आपका next course accounting का मिल जाएगा तीसरा पार्ट है governmental accounting के तीनों पार्ट इसी वीडियो में दे दी है 16th course यह भी आपका English के उपर रहने वाला है next course bootstrap का मिलेगा bootstrap 5 जो भी लोग सीखना चाते हैं web development के लिए यह आपको help कर देगा next course की तरफ चल रहें 18th नमर पर corporate finance का complete course है तो कुछ दिन पहले जब मैं लेकर आया था by parts था तो उसमें एक पार्ट रह गया था तो अगर आप इसमें enroll कर लेंगे तो आपकी सारे के सारे जो parts हो cover हो जाएंगे 18th course quickbooks desktop का मिल जाएगा next course personal finance का complete course है यह course भी काफे बार by parts में आता है जिसे part 1, part 2, part 3 यहाँ पर इसमें complete course आ चुका है 21 नमबर पर यहाँ पर आपको financial trading का financial planning का course मिल जाएगा next money in excel के ओपर course है next course quickbooks desktop का मिल जाएगा next course यहाँ पर real estate investment के ओपर finance का course है Excel accounting complete course है यह course भी by parts में भी आता है और combined भी आता है next course financial accounting का जहाँ पर course है सबसे बड़ा course है जिसने आप लोग सीख सकते हो basics advance तक next course quickbooks online का मिलेगा next financial accounting का ही course है और excel भी सीख सकते है 29 नमबर पर quickbooks desktop और excel का comparison है कि आपको किस काम के लिए क्या चीज़ इस्तमाल करनी चाहिए next course quickbooks का मिल जाएगा आप लोगों के लिए next zero जोकि accounting का software है उसको सीख सकते हो next course की तरफ जलते हैं जिसमें आपको quickbooks online और quickbooks desktop का दोनों का comparison बताया जाएगा advanced financial accounting सीख सकते हैं यहां से next course online business का मिल जाएगा 34 नमबर पर यह actually 34 नमबर पर course है यह आपका quickbooks को पर रहेगा next course की तरफ सलते हैं 35 नमबर पर जो लोग HR के लिए काम करते हैं HR है वो लोग इस course में enroll कर सकते हैं यहां पर questions और answers होते हैं बहुत सारे लोगों कमेंट आ था कि practice test में हमको certificate मिलता या नहीं मिलता तो आप लोग देख सकते हो practice test में certificate नहीं होता और पहले भी काफी बार वीडियों बता चुको हर वीडियों बताता हो पर आप लोग क्या वीडियों देखते नहीं हो तो आपक रिजाइनिंग सीखना चाते हो उस जगह यह course आपको help करेगा QuickBooks Pro का course मिल जाएगा next course car repairing के उपर मिल जाएगा अगर आप automobile engineer हो mechanical engineer हो तो उस जगह यह course आपको help कर सकता है यह भी आपका car repair के उपर ही course है next course एगली का मिलेगा जो कि software engineering का tool है next interview के लिए प्रिपेर कर रहे हो तो SE हो तो उसके लिए आपको यहां से प्रिपेर कर सकते हो next course finance के उपर आपको एक practice test देखने के लिए मिल जाएगा जो कि ABS CTFA का रहने वाला है तो उसको आप लोग ट्राइ कर सकते हैं इसको collaborations के उपर practice test है next 48 नमर पर आर्किटेक्चल फोटोग्राफी यहां पर आपको सिखाई जागी जिसके इंदर नाइट फोटोग्राफी HDR फोटोग्राफी यह सारी तरह की फोटोग्राफी आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगी 51 नमबर पर यहां पर आपको content के career mom के ओपर देखने के लिए मिल जाएगा next course यहां पर 52 नमर पर रहने वाला logistic regression का जो की R एक programming language है उसकी help से सीख सकते हो next course logistic regression का आपको देखने के लिए मिल जाएगा next course working remotely का आपको देखने के लिए मिल जाएगा next course यहां पर statics का मिलेगा business analytics के लिए आप लोग यूज कर सकते हो उसको next course Bible का मिल जाएगा next course online course बना के sell करना चाहते हो तो यहां पर करना सीख सकते अच्छे से 59 नमर का scrum का course project management में help करता है next course robotics को पर देखने के लिए मिलेगा questions और answers है next course की तरफ चलते हैं AI content generation का course मिलेगा 62 नमर पर AI की help पर web designing सीख सकते हो और जो आज का आखरी course है यहां पर graphic designing का रहने वाला है तो आप लोग यहां से सीख सकते हो अगर आपका आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मार देना ताकि मेरी मैनत यहां पर करता हूं उसको आप्रिशिन मिले और मुझे भी अच्छा लगे और अपने दोस्तों को कोर्स फ्री में देना चाहते हैं तो वीडियो शेर कर देना और हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में इस वीडियो के लिए बस इतना ही पर जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना नहीं करोग प्री में कोर्स और सर्टिफिकेट लेना है चैनल को सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई एंड टेक कियर